दोस्तों आप सभी का अमारी चैनल पर हार्दिक स्वागत है इंप्लोइबिलेटी स्किल्स के अब्जेक्टिव टाइप क्यूसन्स लेकर उपस्तित हुए हैं जो आईटिय सेकेंड ये के लिए बहुत ज्यादा महतुपून रहेंगे ये अब्जेक्टिव टाइप क्यूसन् पहले पार्ट में हमने 1 से 15 क्यूसन हल किये थे वहीं आज हम क्यूसन नंबर 16 से क्यूसन नंबर 30 तक हल करेंगे तो आप वीडियो को लाश्ट तक जरूर देखें वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर करें चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो इसे सब्सक्रा alley कर सकते हैं और यहीं आपको यह PDF चाहिए तो आप उमें इंस्टाग्राम पर मेसेज कर सकते हैं ंस्टाग्राम पर आपको शर् dopamine मंत्रा और यह मेसेज करके ले सकते हैं 315 संद्रा प्लस क्योंस का पीडिएफ मिलने वाला है साथ ही इसमें सभी जो आपके सेकेंड येर का सेलेबस है वह कवर किया गया है एंपलोईबलेटी स्किल्स सेकेंड येर में 50 नंबर की रहने वाली है यदी हम ट्रेड थियोरी के बाद किसी सब्जक्त की बात करें तो वह इंपलोईबलेटी स्किल्स है तो सबसे जयादा नंबर की रहेगी तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी क्यूसंस क्यूसर नमबर 16 है यदि आप से अपने पडोस में पाई जाने वाले इस्थनों की सूची बनाने को कहा जाई तो आप इसमें क्या-क्या समिलित करेंगे तो आप जेसे की ओप्सन देख रहे हैं ओप्सन नमबर D सही एंसर है अस्पताल इस्कूल और मंदीर आपके पडोस के इस्थानों में सामिल हो सकते हैं अगले क्यूसन की बात कर देते हैं क्यूसन नमबर 17 हमारी पडोस में एक फूलो का बगीचा है तो सुन्दर फूलो का बगीचा है यह ओप्सन की अकोडिंग आप इसमें सलेक्ट कर सकते हैं अगले क्यूसन की बात कर देते हैं, क्यूसन नमबर 18, एक आदर्स पडोस को परियावरण की आवशिक्ता है, किस परकार के परियावरण की आवशिक्ता है, खुसहाल, सुरक्षित और सुच्छ है, तो यहाँ option गलत दे रखा है, option नमबर D यहाँ सही answer है, यह सबी, खुसहाल सुरक्षित और सुच्छ परियावरण की आवशिक्ता आदर्स पडोस को होती है, क्यूसन नमबर 19, निम्नवेसिक क्या परियावरण में नकारात्मक परिवर्तन के परभाव को नहीं दर्साता, वनो रोपन, वनो उल्मुनन होता है, वनो को नस्ट करना, जल भू पूड़ा करकट, ये कच्रा होता है, वेश्ट होता है, वनो रोपन है, ये नकारात्मक परिवर्तन को नहीं दर्साता, ये एक सकारात्मक परिवर्तन है, हमें वनो रोपन करना चाहिए, यान कि वन ब्रक्स लगाने चाहिए, और वनो को बचाना चाहिए, वनो रोपन कहला यहाँ option number A, व्हुश्य नम्बर 20, अपने कारेयले में कारी करने के लिए printer में काघ अपीरयोक किया जाता है कोन से काघ्पर पीरयोक किया जा जाता है नई काघ्प्रेयोक प्रियोक किया जासकता है पुन्र नमेन निकरण या फिर इन में से कोई नहीं, यहाँ option number D सही देर रखा है, लेकिन हमें नए कागज का परियोग करना जाए, प्रिंटर में नए कागज का परियोग करते हैं, अगला क्यूशन है, निम्न में से किसके परियोग द्वारा परियावरन को स्वच एम हरा भ कम उर्जा उपयोग करके भी हम परियावरन को हरा भरा रख सकते हैं अनकूल रोधिकी का परियोग करके कर सकते हैं वन्य जीवों की रक्षा करके यहां कि option number D यहां सई answer है हम इन सभी कारणों से परियावरन को स्वच्छ वहरा भरा रख सकते हैं अगला क्यूशन है बिजली बचाना समय की मांग है हम बिजली बचा सकते हैं किस प्रकार से हम बिजली को बचा सकते हैं सर्दियों में हिटर का परियोग करके प्रति दिन electronicपकरिणों कु स्टेंड़ बओई मौड पर छोड़कर एलेड्य का प्रयोग करके तो option number D यहां सही answer है LED का प्रियोग करके हम बिजली को बचा सकते और इन तरीकों से हम बिजली का दुरू प्योग करते हैं Q3. कच्रे के उच्चित निस्तारण एवं पुनर्चक्रण के लिए आवशक है. निश्काशन, सेनक्षन वा इस्थानांतरण इन चारों ओप्सन में से, ओप्सन नमर ए यहां सई एंसर है, प्रतक्रन करके कचरे के उचित निस्तारण वे पुनर्चक्रन के लिए आवशक प्रतक्रन होता है, कचरे को अलग अलग ग्रूपों में वांटा जाना चाहिए, कौन सा ग्रूप गसोई का कचरा, यह रासाइनि कचरा इस प्रकार से, कचरे को अलग अलग भागों में हम प्रतक्रत करके उसका अनिस्तारण कर सकते हैं, उसका पुनर्चक्रन भी कर सकते हैं क्यूशन नंबर चोईस, निम्न में से कौन सा जेव निमनिकरन अपसिस्ट है, जेव निमनिकरन अपसिस्ट कौन सा है, प्लास्टी बेक, करत्रिम रेसे, इलेक्ट्रोनिक करत्रा, यह जेव निमनिकरन में आते हैं, वहीं खादी अपसिस्ट की बात करें, यह जेव निमनि अगला क्यूसन है निम्न मेंसी जल सरंक्षन का सरवतम तरीका कौन सा है जल का सरंक्षन किस तरीके से कर सकते हैं वर्षा जल संचेन कर सकते हैं वर्षा जल से जल का सरंक्षन होगा नहांते समय कम पाने परियोग करके भी कर सकते हैं जल का पुने उपरियोग करके भी कर सकते ह यहां option number D सही answer है, हम सभी तरीकों से जल का सरंक्षन कर सकते हैं, यह थे आज के हमारी 10 questions, यदि आप इस PDF को चाहते हैं, तो आप हमारी टेलिग्राम पर भी मेसेज कर सकते हैं, और यहां हमारी इंस्टाग्राम पर भी मेसेज कर सकते हैं, चलिए question number 26 की बात कर देते हैं, वर्स जल संचेन का प्रयोग करसिकारियों के लिए, जल की अपवे को रोकने के लिए, जल की कमी को दूर करने के लिए, तो वेसे तो option number D यहां सही answer है, करसिकारियों में भी वर्सा का जल उपयोग किया जाता है, जल की अपवे को रोकने के लिए वो जल की कमी को दूर करने के लि न किसी की होबी होती है, तो यहां option nr D सही answer दे रखा है, अगला 28 क्यूशन है, निम्ण लिखित में से क्या ब्रमन की लाब है, तो ब्रमन यान की घूमने के लाब क्या है, वोसल का विकास होता है, आत्म विश्वास में भी विर्द्धि होती है, उत्साव वर्दन होता है, य कौन सा सहासिक खेलों का उधारन है सहासिक खेल कौन सा है तेरा की क्रिकेट बंजी जंपिंग और सत्रंच तो बंजी जंपिंग सहासिक खेलों का उधारन माना गया है और आज का लास्ट टीस वां क्विशन है आप समुद्र में निवनवैसि कौन सा सहासिक खेल का आनंद के लिए और और भी फियोरी Employability Skills Workshop Calculation और EDK Notes के लिए हमें Instagram पर DM कर सकते हैं वहाँ आपको Notes मिल जाएंगी